जय हिंद, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने यूट्यूब चैनल soldiersarmytayari पर। तो शाम के सात बज चुके हैं और मैं आ चुका हूं आपके बीच हमारी आज की इंडियन आर्मी की ओरिजिनल प्रीवियस ईयर पेपर की क्लास को लेकर। आज जो हम सब क्लास करेंगे देखो सोल्जर ट्रेसमेंट टेंथ का, जो कि आपका रहेगा आर्मर्ड कॉर्प्स सेंटर पंजाब का, बिल्कुल ओरिजिनल पेपर रहने वाला है आप सभी का। Duration sixty minute, maximum marks one hundred, passing marks thirty thirty two. जो भी जानकारी दी जाती है ओरिजिनल पेपर में वो सभी की सभी जानकारी जो है आपको इस पेपर में दी गई है। बिल्कुल ओरिजिनल पेपर रहने वाला है सभी के लिए। पेपर जो है ये है देखो आपका अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार इक्कीस का, जो पेपर है अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार इक्कीस का है, बिल्कुल नया पेपर है आप सभी का। तो सभी लोग क्लास को एंड तक अटेंड करेंगे, सभी अपना टेस्ट लगाएंगे, उसके साथ साथ जल्दी से भी शेयर कर देंगे अपने और फ्रेंड्स के साथ। सभी लाइक बटन जरूर प्रेस करेंगे और जिन्होंने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देंगे। तो चलिए शुरुआत करेंगे क्लास की, आज के सेशन की शुरुआत करेंगे टेस्ट पेपर की। सभी शेयर जरूर करिएगा अपने और फ्रेंड्स के साथ। तो शुरुआत करेंगे क्वेश्चन नंबर वन के साथ, जो कि आपका देखो general knowledge question number one to fifteen, सामान्य ज्ञान प्रश्न क्रमांक एक से पंद्रह तक। क्या दिया हुआ है देखो, where is Manas wildlife sanctuary national park in India is situated. Bharat में मानस वन्य जीव अभ्यारण्य राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? असम, मध्य प्रदेश, कर्नाटक या फिर सिक्किम। देखो मैंने जो एक बजे क्लास करवाया था भारत के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान, उसमें मैंने ये वाला करवा दिया था। तो यदि आपने अटेंड किया होगा तो बहुत ही आसान होगा बनाना। सभी एक बजे की क्लास को जरूर अटेंड किया करें। भारत में मानस वन्यजीव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है अभ्यारण्य? तो यह देखो स्थित है आपका कहाँ पे, तो यह आपका स्थित है देखो असम में। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन ए असम हो गया सभी का। चलो अगला सवाल देखेंगे, जो कि यहाँ पे दिया हुआ है कि who called who was called as Shere Punjab. Shere Punjab नाम से कौन जाना जाता है? C F Andrews, Sardar Bhagat Singh, C R Das या फिर लाला लाजपत राय। ये क्वेश्चन भी मैंने आपको दोपहर एक बजे क्लास में करवाया था, जो मैंने तीन दिसंबर से शुरुआत की हुई है। हमने आर्मी के जो टॉपिक वाइज हम लोग क्लास कर रहे हैं उसमें जो प्रमुख व्यक्तियों के लोकप्रिय उपनाम करवाए थे उसमें ये वाला क्वेश्चन आप सबको करवा दिया था। तो एक बजे वाला क्लास सबको जरूर अटेंड कीजिए, क्योंकि देख लो नया पेपर इंडियन आर्मी का दो हज़ार इक्कीस का, और उसमें देखो एक बजे वाला पेपर से एक बजे वाला क्लास से कितना क्वेश्चन मैच कर रहा है। वो टॉपिक वाइज क्लास चल रही है, एक बजे की जरूर अटेंड किया कीजिए। आज जो आपका क्लास हुआ था प्रमुख प्रसिद्ध पुस्तक एवं लेखक वाले, तो अगर उसको अटेंड नहीं किया तो जरूर देख लेना, क्योंकि पुस्तक एवं लेखक का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्या सवाल है आपका देखो कि शेरे पंजाब के नाम से किसे जाना जाता है? तो यह देखो जाना जाता है लाला लाजपत राय जी को। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन डी, जिन्होंने भी आंसर किया है डी को उन्होंने बिल्कुल सही बताया है। चलिए अगला सवाल देखेंगे, तीन नंबर सवाल यहाँ पे देखो आपका यह दिया गया है कि who had written Panchatantra. Panchatantra किसके द्वारा लिखी गई है? कालिदास, चाणक्य, विष्णु शर्मा या फिर नागार्जुन। ये वाला क्वेश्चन आज का दोपहर एक बजे क्लास में आपका करवाया जा चुका है, जो कि आज तो आपका दोपहर एक बजे क्लास हुआ था प्रमुख पुस्तक एवं लेखक वाला, उसमें तो सभी जरूर अटेंड कर लीजिएगा आज का दोपहर एक बजे का क्लास। पंचतंत्र किसके द्वारा लिखी गई है? तो यह जो है लिखा गया है देखो विष्णु शर्मा जी के द्वारा। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी विष्णु शर्मा। चलो अगला सवाल देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि यहाँ पे आपको दिया हुआ है। अगला सवाल मिला हुआ है आपका देखो कि लेजर स्टैंड्स फॉर, लेजर का क्या मतलब है?
यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए देखो आपको ऑप्शन नंबर ए है कि long amplification by simulated emission of radiation, या फिर ऑप्शन बी या सी या डी। क्या होगा राइट आंसर? आपका लेजर का फुल फॉर्म क्या होता है, लेजर का पूरा मतलब क्या होता है, क्या होगा राइट आंसर? सभी को करना है और बिल्कुल सही बताना है। तो लेजर का जो फुल फॉर्म है वह देखो होता है light amplification by simulated emission of radiation. क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी। जिन्होंने भी आंसर किया डी को उन्होंने बिल्कुल सही बताया है। चलिए अगला सवाल देखेंगे पांच नंबर, जो कि यहाँ पे आपको दिया हुआ है। देखो पांच नंबर सवाल मिला हुआ है आपको कि which one of the following hill station is called the queen of Satpuras. Satpura की रानी के नाम से कौन सा पहाड़ी इलाका प्रसिद्ध है? महेंद्रगिरी, नीलगिरी, कार्डमम या फिर पंचमढ़ी। निम्नलिखित में से वह कौन सा पहाड़ी इलाका है जिसे कि यहाँ पे जाना जाता है आपका देखो सतपुड़ा की रानी के नाम से? क्या होगा राइट आंसर? सभी को करना है और बिल्कुल सही बताना है। तो सतपुड़ा की रानी के नाम से जो है देखो जाना जाता है पंचमढ़ी को। क्या हो गया आंसर? तो ऑप्शन डी पंचमढ़ी। जिन्होंने भी आंसर किया है डी को उन्होंने यहाँ पे बिल्कुल सही बताया है। चलिए अगला सवाल देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि यहाँ पे है आपका। देखो यह सवाल आपको यहाँ पे दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर सिक्स मिला हुआ है आप। चलो तो क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है यह देखो आपको यहाँ पे दिया गया है कि Chandragupta Maurya defeated which of the following persons. Chandragupta Maurya ने निम्नलिखित में से लोगों में से किसको हराया था? बिंदुसार, पोरस, सेल्यूकस या फिर अलेक्जेंडर। निम्नलिखित में से जो चंद्रगुप्त मौर्य हैं उन्होंने निम्नलिखित में से किसको हराया था? क्या होगा आंसर? सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे। चलिए जल्दी से आंसर बताइएगा। चंद्रगुप्त मौर्य ने निम्नलिखित में से किसको हराया था? तो जो चंद्रगुप्त मौर्य हैं इन्होंने देखो हराया है सेल्यूकस को। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी सेल्यूकस हो गया सभी का। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला सवाल जो कि यहाँ पे आपको दिया हुआ है कि Kalinga war was fought in which B C. Kalinga की लड़ाई कौन सी ईस्वी पूर्व में लड़ी गई? तीन सौ चौबीस ईस्वी पूर्व। देखो ये थोड़ा सा हिंदी वाला मिस्टेक हुआ है, तीन सौ चौबीस ईस्वी पूर्व में, या फिर ये देखो दो सौ पाँच सौ दस ईस्वी पूर्व में, या फिर दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में, या फिर दो सौ नब्बे ईस्वी पूर्व में। जो कलिंगा की युद्ध है, बैटल ऑफ कलिंगा जो है यह कब हुआ था? क्या होगा राइट आंसर? सभी को बताना है और बिल्कुल सही बताना है। तो कलिंगा की जो लड़ाई है यह देखो लड़ी गई थी दो सौ इकसठ बीसी में, दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला सवाल जो कि यहाँ पे आपको दिया हुआ है। देखो आठ नंबर सवाल मिला हुआ है आपका कि what is the name of the light combat aircraft developed by Indian India individually. Bharat द्वारा स्वदेशी तौर पर विकसित हल्की लड़ाकू विमान का क्या नाम है? चेतक, ब्रह्मोस, अस्ट्रा या फिर तेजस। बताना है कि भारत द्वारा स्वदेशी तौर पर विकसित जो हल्की लड़ाकू विमान है उसका क्या नाम है। चलिए जल्दी से आंसर करेंगे और सभी लोग बताएंगे, बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी को करना है। चलिए बताइए जल्दी से। तो भारत द्वारा स्वदेशी तौर पर विकसित जो हल्की लड़ाकू विमान है वो है देखो तेजस। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी तेजस। जिन्होंने भी आंसर किया है डी को उन्होंने बिल्कुल सही बताया है। चलिए अगला सवाल देखेंगे नौ नंबर जो कि यहाँ पे आपको दिया हुआ है। देखो ये क्वेश्चन मैंने एक बजे की क्लास में करवा दिया है, जो नदी की जो नदी से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न करवाए थे उसमें क्या दिया हुआ है आपका देखो कि which mountain range is situated south of the river Narmada. कौन सी पर्वत श्रृंखला नर्मदा नदी के दक्षिण में स्थित है? शिवालिक, विंध्या, सतपुड़ा या फिर हिमालय। निम्नलिखित में से वह कौन सी पर्वत श्रृंखला है जो कि नर्मदा नदी के दक्षिण में स्थित है? चलिए बताएंगे सभी लोग और जल्दी से बताएंगे क्या होगा यहाँ पे।
निम्नलिखित में से वह कौन सी पर्वत श्रृंखला है जो कि नर्मदा नदी के दक्षिण में है? तो वह पर्वत श्रृंखला है देखो सतपुड़ा, जो सतपुड़ा है या नर्मदा नदी के दक्षिण में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दस नंबर, जो कि यहाँ पे आपका दिया हुआ है। देखो यह सवाल आपसे किया गया है कि who is the author of Khulasat ul Tarikh. Khulasat ul Tarikh का लेखक कौन था? सुजान राय, या फिर दिया हुआ देखो अब्दुल हमीद लाहौरी, या फिर अबुल फजल, या फिर डी में है इनायत खां। निम्नलिखित में से किसके द्वारा जो है खुलासत उल तौरीख नामक पुस्तक को लिखा गया? क्या होगा आंसर? सभी करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे। तो जो खुलासत उल तौरीख है इसको देखो लिखा गया है सुजान राय के द्वारा। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन ए सुजान राय। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला सवाल जो कि यहाँ पे आपको दिया हुआ है। देखो यह सवाल है आपका कि in the year project tiger started in India, Bharat में टाइगर परियोजना की शुरुआत में हुई थी दो हज़ार तीन में, उन्नीस सौ तिरासी में, उन्नीस सौ तिहत्तर में या फिर उन्नीस सौ तिरानवे में। जो सी नंबर ऑप्शन है इसमें देखो आपका उन्नीस सौ तिहत्तर लिखा हुआ है। चलिए सभी लोग बताएंगे क्या होगा, भारत में जो टाइगर परियोजना है इसकी शुरुआत कब करी गई? चलिए बताइए जल्दी से क्या होगा यहाँ पे। तो भारत में जो टाइगर परियोजना है इसकी शुरुआत हुई है देखो सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सी है उन्नीस सौ तिहत्तर में। कब हुआ है? तो उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ है। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला सवाल जो कि यहाँ पे दिया हुआ है देखो कि which one of the following is the softest metal, निम्नलिखित में से सबसे नर्म धातु कौन सा है? प्लेटिनम, लोहा, चांदी या फिर एल्यूमिनियम। डी में जो है आपका ऑप्शन दिया हुआ है एल्यूमिनियम। चलिए बताएंगे सभी लोग क्या होगा यहाँ पे। तो ध्यान में रखो सबसे जो नर्म धातु है वो तो ऐसे ओस्मियम को जाना जाता है कि ओस्मियम जो है सबसे नर्म धातु हो जाता है, लेकिन यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया हुआ नहीं है। तो ओस्मियम के अलावा जो है देखो आपका एल्यूमिनियम होता है। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी। चलिए अगला सवाल देखेंगे, तेरह नंबर सवाल यहाँ पे दिया हुआ है देखो कि Thomas Cup is related to game, Thomas Cup खेल से जुड़ा हुआ है बैडमिंटन, टेनिस, हॉकी या फिर फुटबॉल। जो थॉमस कप है यह निम्नलिखित में से किस खेल से जुड़ा हुआ है? क्या होगा राइट आंसर? सभी को करना है और बिल्कुल सही बताना है। चलिए जल्दी से बताएंगे। तो जो थॉमस कप है यह देखो जुड़ा हुआ है बैडमिंटन से। क्या हो गया आंसर? तो ऑप्शन ए बैडमिंटन हो गया सभी का। चलो अगला सवाल देखेंगे, चौदह नंबर सवाल यहाँ पे आपको दिया हुआ है। देखो यह सवाल है आपका कि what does the Richter scale measure, Richter पैमाने से क्या नापते हैं? वजन, ग्रहों के बीच की दूरी, भूकंप या फिर प्रदूषण। निम्नलिखित में से जो रिएक्टर पैमाना है इसके द्वारा क्या मापा जाता है? क्या होगा आंसर? सभी को करना है और बिल्कुल सही बताना है। चलिए जल्दी से बताएंगे। जो रिएक्टर पैमाना है इसके द्वारा क्या मापते हैं? तो जो जो रिएक्टर पैमाना है इससे देखो भूकंप को मापा जाता है। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी भूकंप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पंद्रह नंबर जो कि यहाँ पे आपका दिया हुआ है the Maratha kingdom was found by Shivaji during the reign of, Maratha राज्य शिवाजी द्वारा के राज्य के दौरान स्थापित किया गया था। औरंगजेब, मोहम्मद बिन तुगलक, अकबर या फिर शाहजहां। निम्नलिखित में से किसके शासन के दौरान जो है, किसके राज्य के दौरान जो है मराठा राज्य शिवाजी द्वारा स्थापित किया गया था?
तो मराठा राज्य जो शिवाजी द्वारा स्थापित हुआ था यह किसके शासनकाल के दौरान हुआ था? तो यह हुआ था देखो औरंगजेब के राज्य के दौरान। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन ए औरंगजेब। चलिए जीके के जो है पंद्रह क्वेश्चन आपको करवाए जा चुके हैं। अब जो हम सब आगे बढ़ेंगे जीएस के क्वेश्चंस की ओर। तो चलिए शुरुआत करेंगे जीएस के क्वेश्चंस की। तो देखो यहाँ पर अभी ट्रेड्समैन का पेपर है तो पहले रीजनिंग रहेगा। तो रीजनिंग का जो क्वेश्चन है वो आप सब देख लो। रीजनिंग के क्वेश्चन को बनवा तो नहीं पाऊंगा पर आप सब देख लो, जिससे कि आप सब बाद में इसे आसानी से बना पाओगे। मैं धीरे धीरे आगे लेकर जा रहा हूं ताकि आपको बनाने में दिक्कत नहीं होगी। क्लास एंड होने के बाद बैक कर लेना और उसके बाद जो है आप सब इसे आसानी से बना पाओगे। तो चलिए शुरुआत करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से, जिसमें कि जो आपके साइंस के क्वेश्चन रहेंगे। क्या दिया हुआ देखो यहाँ पे section C general science question number twenty one to thirty five, सामान्य विज्ञान प्रश्न क्रमांक इक्कीस से पैंतीस तक। क्या है आपका कि the resistance of our body to a disease is called, किसी रोग के प्रति हमारे प्रति शरीर के प्रतिरक्षा को क्या कहते हैं? चलिए सबको बताना है क्या होगा यहाँ पे, सभी लोग करेंगे और बताएंगे कि किसी रोग के प्रति हमारे शरीर के प्रतिरक्षा को जो है क्या बोला जाता है। अरक्तता या फिर अतिश्वेत रक्तता या बहुलोनी रक्तता या फिर प्रतिरक्षा। चलिए जल्दी से बताएंगे सभी लोग और करेंगे क्या होगा यहाँ पे, सभी को करना है और बिल्कुल सही बताना है। चलिए जल्दी से बताइएगा, सभी को करना है। तो किसी रोग के प्रति हमारे शरीर की प्रतिरोधकता को जो है देखो इम्यूनिटी प्रतिरक्षा बोला जाता है। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी हो गया सभी का। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बाईस नंबर सवाल है आपका, when P H of rain water is less than it's called acid rain. जब वर्षा के पानी का पीएच मान से कम हो जाता है तो अम्ल वर्षा कहलाती है। दस से कम होने पर, पाँच से कम होने पर, नौ से कम होने पर या फिर बारह से कम होने पर। निम्नलिखित में से कितना से जो है अम्ल जो वर्षा का पानी उसका पीएच मान कम हो जाएगा तब जाकर अम्ल वर्षा घटित होगा। चलिए सबको बताएंगे। जो है अभी तक भी क्लास को लाइक नहीं किया है सभी लोग जल्दी से लाइक बटन प्रेस करेंगे, उसके साथ साथ सभी शेयर कर देंगे अपने और फ्रेंड्स के साथ। और जो है अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी चैनल को सब्सक्राइब करके जल्दी से बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देंगे। तो जब वर्षा का पीएच मान देखो पाँच से कम हो जाता है तब जो है अम्ल वर्षा घटित होती है। क्या होगा राइट आंसर यहाँ पे? तो राइट आंसर होगा देखो आपका ऑप्शन बी पाँच। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखेंगे जो कि यहाँ पे दिया हुआ है। देखो तेईस नंबर सवाल है आपका, यह आपको दिया गया है कि buoyancy of a body depends on, किसी वस्तु की उछाल निर्भर करता है उस वस्तु के द्वारा विस्थापित तरल का द्रव्यमान से, या कि वस्तु का क्या द्रव्यमान है उससे, या फिर देखो आपका यहाँ पे दिया हुआ है कि कितनी गहराई से उस वस्तु को डुबोया गया है, या फिर कि वस्तु का क्या आकार है। किसी वस्तु की उछाल जो है निम्न में से किस पर निर्भर करती है? क्या होगा राइट आंसर? सभी को करना है और बिल्कुल सही बताना है। तो किसी वस्तु की जो उछाल है यह देखो निर्भर करती है आपकी कि उस वस्तु के द्वारा विस्थापित तरल का द्रव्यमान कितना है। क्या होगा राइट आंसर? तो option A mass mass of liquid displaced by the body. चलिए अगला सवाल देखेंगे, चौबीस नंबर सवाल दिया हुआ है देखो यहाँ पे कि which gas is used in fire extinguishers, अग्निशामक में निम्नलिखित में से कौन सी गैस उपयोग की जाती है?
Methane, carbon dioxide, hydrogen sulphide या फिर नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। निम्नलिखित में से जो अग्निशामक है उसमें कौन से गैस का प्रयोग किया जाता है? क्या होगा राइट आंसर? सभी लोग बताएंगे और बिल्कुल सही बताएंगे। तो अग्निशामक में जिस गैस का प्रयोग किया जाता है, जो फायर एक्सटिंग्विशर्स हैं उसमें जिस गैस का प्रयोग होता है वो है देखो कार्बन डाइऑक्साइड। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी हो गया सभी का। चलिए अगला सवाल देखेंगे, पच्चीस नंबर सवाल दिया हुआ है। देखो यहाँ पे आपका यह सवाल है आपका कि metals are good conductors of electricity because, धातु बिजली के अच्छे चालक होते हैं क्योंकि परमाणु हल्के से पैक रहते हैं, उनके उच्च गलनांक होता है, उनमें इलेक्ट्रॉन बाधित नहीं होते हैं, या फिर यह सभी। धातु बिजली के अच्छे चालक होते हैं क्यों, क्या कारण है जो धातु है वो बिजली के अच्छे चालक क्यों होते हैं? तो धातु के बिजली का अच्छे चालक होने का जो कारण है वो ये है कि दे कंटेन्स फ्री इलेक्ट्रॉन, उनमें इलेक्ट्रॉन बंधित नहीं होते हैं। चलिए अगला सवाल देखेंगे, छब्बीस नंबर सवाल यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है, in neutral atom the number of electrons are equal to the number of, एक न्यूट्रल एटम में इलेक्ट्रॉन की संख्या की संख्या के बराबर होती है, इनमें से कोई नहीं, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन या फिर फोटॉन। निम्नलिखित में से एक न्यूट्रल एटम में जो है इलेक्ट्रॉन की संख्या किसके बराबर होती है? क्या होगा राइट आंसर? सभी लोग को बताना है और बिल्कुल सही करना है। चलिए जल्दी से बताएंगे। तो एक न्यूट्रल एटम में जो इलेक्ट्रॉन की संख्या है वह देखो किसके बराबर होती है, तो वह होती है प्रोटॉन के बराबर। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी। चलो अगला सवाल देखेंगे, सत्ताईस नंबर सवाल यहाँ पे आपका दिया हुआ है। देखो यह है कि a person suffering from astigmatism is not capable to look, एक मनुष्य जो दृष्टि वैषम्य से ग्रसित है वह देखने में नहीं सक्षम है। पास की वस्तुएं, दूर की वस्तुएं, साफ दृष्टि या फिर डी में है, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा राइट आंसर? सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे। चलिए जल्दी से बताइएगा। तो देखिए यहाँ पे क्या होगा आपका कि एक मनुष्य जो दृष्टि वैषम्य से पीड़ित है ना, जो ग्रसित है, वह साफ दृष्टि, क्लियर विजन में जो है सक्षम नहीं होता है। चलो अगला सवाल देखेंगे, अट्ठाईस नंबर, जो कि यहाँ पे दिया हुआ है। देखो यह सवाल है आपका कि which of the following will be suitable for demagnetize a magnet, किसी चुंबक के चुंबकीय गुण को खत्म करने के लिए निम्नलिखित में से किसको अपनाया जाता है? लोहे के संपर्क में रखना, चुंबक में हथौड़े मारना, ठंडा करना या फिर पानी में रखना। किसी चुंबक के चुंबकीय गुण को खत्म करने के लिए जो है निम्नलिखित में से क्या अपनाते हैं? क्या होगा राइट आंसर? सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे। चलिए जल्दी से बताइएगा। तो किसी चुंबक के चुंबकीय गुण को खत्म करने के लिए जो है देखो उसमें चुंबक में हथौड़ा मारा जाता है, हैमरिंग the magnet. क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी हो गया सभी का। चलिए अगला सवाल देखेंगे, उनतीस नंबर सवाल जो है यह आपका दिया हुआ है कि the distance between two nearest particles of a medium in the same phase is called as, एक समान प्रवस्था में एक माध्यम के किसी दो समीप कणों के बीच की दूरी को कहते हैं, क्या बोला जाता है? ये जो है आपको यहाँ पे बताना है, आवृत्ति, तरंगदैर्ध्य, संपीड़न या फिर तरंगगति। चलिए बताइएगा क्या होगा यहाँ पे।
एक समान प्रवस्था में एक माध्यम के किसी दो समीप कणों के बीच की दूरी को जो है क्या बोलते हैं? क्या होगा राइट आंसर? तो देखो इसको जो है तरंग दैर्ध्य, इसको जो है वेव लेंथ बोला जाता है। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी वेव लेंथ, तरंग दैर्ध्य। चलिए अगला सवाल देखेंगे, तीस नंबर सवाल जो है यह देखो आपका यहाँ पे दिया हुआ है। यह सवाल है आपका कि in which medium is the speed of light is maximum, किस माध्यम में प्रकाश की गति अधिकतम होती है? क्रिस्टल, वैक्यूम, पानी या हवा। चलिए बताएंगे सभी लोग क्या होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगातार हर बार पूछा जाता है और दो हज़ार इक्कीस का पेपर में भी देख रहा आया हुआ है, तो सभी को करना और बिल्कुल सही करना, क्योंकि लगभग सभी ने जो है इसको पढ़ रखा है। चलिए जिन्होंने भी, भी अभी तक भी क्लास को लाइक नहीं किया वो सभी लाइक बटन जरूर प्रेस करें, उसके साथ साथ सभी शेयर कर देंगे अपने और फ्रेंड्स के साथ, और जिन्होंने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जल्दी से सेट कर देंगे। तो किस माध्यम में प्रकाश की गति अधिकतम होती है? तो यह देखो होती है वैक्यूम में। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी। चलो अगला सवाल देखेंगे, इकतीस नंबर सवाल यहाँ पे आपको दिया हुआ है। यह सवाल है देखो आपका, the pulse rate of a new born baby is per minute, नवजात शिशु की नब्ज दर प्रति मिनट है एक सौ बीस से एक सौ साठ, नब्बे से एक सौ दस, अस्सी से नब्बे या फिर सत्तर से अस्सी। क्या होगा राइट आंसर? नवजात शिशु की जो नब्ज दर है वह कितना प्रति मिनट होता है? चलिए सबको बताएंगे और बिल्कुल सही करेंगे। तो ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन आज का आपका होमवर्क है, सभी को जो इसका आंसर है वो कमेंट बॉक्स में बतानी है। चलिए अगला सवाल देखेंगे, बत्तीस नंबर सवाल यहाँ पे दिया हुआ है। देखो ये है, how much decibel of sound is painful for human ears, इंसान के कान के लिए कितना डेसिबल का ध्वनि दर्दनाक है? नब्बे, एक सौ तीस, एक सौ अस्सी या फिर एक सौ दस। तो देखो इसमें जो क्वेश्चन है आपका कि इंसान के कान के लिए जो है कितना डेसिबल का ध्वनि जो है दर्दनाक है, तो ऐसे तो आपका यहाँ पे देखोगे तो वह एक सौ दस भी सही है और एक सौ तीस भी सही है, पर आपके लिए यहाँ पे बोला है कि वह जो है साउंड यहाँ पे पेनफुल है। तो यह देखो एक सौ तीस में जो है सबसे ज्यादा दर्द होने लगता है, एक सौ तीस जो है पेनफुल होती है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है वो होगी आपके ऑप्शन बी एक सौ तीस। एक सौ दस में भी दर्द होता है पर उतनी नहीं, नॉर्मल लगती है, लेकिन एक सौ तीस जो है बहुत ही ज्यादा दर्दनाक होता है। चलो अगला सवाल देखेंगे तैंतीस नंबर, जो कि यहाँ पे आपका कि as per physics which among the following is more elastic, भौतिक विज्ञान के अनुसार निम्नलिखित में से अधिक लचीला कौन सा पदार्थ है? कांच, रबर, प्लास्टिक या फिर स्टील। निम्नलिखित में से भौतिक विज्ञान के अनुसार जो है निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा है जो कि सबसे अधिक लचीला है? क्या होगा राइट आंसर? सभी को करना है और बिल्कुल सही बताना है। तो निम्नलिखित में से जो सबसे अधिक लचीला है वो है देखो आपका स्टील। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी स्टील, जो स्टील है यह सबसे अधिक इलास्टिक है। चलो अगला सवाल देखेंगे, चौंतीस नंबर सवाल यहाँ पे दिया हुआ है। देखो आपका यह सवाल है कि fossils fuels are made from, जीवाश्म ईंधन किससे बनता है? समुद्र के पानी से, चारकोल से, पौधों और जानवरों के विघटन के कारण या फिर अल्कोहल से।
जो जीवाश्म ईंधन है यह निम्न में से किसके द्वारा बनता है? क्या होगा राइट आंसर? सभी को करना है और बिल्कुल सही बताना है। तो जो जीवाश्म ईंधन है यह देखो बनता है पौधों और जानवरों के विघटन के कारण। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी। चलो अगला सवाल देखेंगे पैंतीस नंबर जो कि दिया हुआ है, one light year equal to, एक प्रकाश वर्ष equal to nine point four six one into ten to the power twelve metres, nine point four six one into ten to the power fifteen metres, nine point four six four five one into ten to the power में दिया हुआ है देखो टेन मीटर्स, या फिर nine point four five one into में ten to the power nine metres. तो देखिए ऑप्शन नंबर बी जो इसमें दिया हुआ है देखो आपका यहाँ पे four point nine six one, ठीक है, और इंटू में है देखो आपका यहाँ पे ten to the power fifteen metres. तो ये जो है देखो सही होता है, सभी याद रखेंगे, यही जो इसका राइट आंसर है four point nine six one into में जो है ten ten to the power fifteen metre जो इसकी राइट आंसर होती है। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी हो गया सभी का। चलिए अगला सवाल जो है यहाँ पे क्लियर हो चुका है आप सबका। तो जो आपकी तीस क्वेश्चन करवाए जाते हैं जीके जिसके वो हो चुके हैं, सबको अपना स्कोर जरूर बताएंगे। उसके साथ साथ जो आज का आपका होमवर्क है सबको उसका भी आंसर जरूर बता दीजिएगा। ऑल ऑफ you bye. अब मुलाकात होगी आपसे सीधा कल दोपहर एक बजे जब आएगी हमारी इंडियन आर्मी की जीके जीएस की class. All of you bye, मिलते हैं आपसे सीधा कल दोपहर एक बजे। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, have a good day, मिलूंगा, have a good night, मिलूंगा आपसे सीधा कल दोपहर एक बजे। जय हिंद, जय भारत।